सैफ अली खान और करीना कपूर खान बॉलिवुट के अडारेबल कपल कही जाते हैं दोनों की शादी को करीब 12 साल हो गए हैं सोशल मीडिया पर इन दोनों की कई सारी तस्वीरे वाइरल होते रहती हैं और वो कपल गोल्स भी देते वे नजर आते हैं वह दोनों को साथ में देखकर एसा लगता है कि सैफ और करीना मेड़ एपऊवर इचादर हैं ऐसा बिल्कुल भी लगता यंका इस्फिर माक आपस में कभी ध्यगरते भी होंगे लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोनों के बीच भी अनबन होती है इस बात का खुलासा खुद अब करीना कपूर खान ने कर दिया है, इतना ही नहीं, करीना ने तो सैफ और अपनी बड़ी बहन करिश्मा को लेकर वी एक शोकिंग खुलासा किया है, जो अब चर्चा का विसेवन चुका है, तो चलिए आज अब आपको बताते हैं कि आखिर ऐस ऐसे लोगों को जानता हूँ, जिनका तालाग एसी टेमपरेचर की चलते हो गया है, अब उसे 16 डिगरी चाहिए और मुझे 20 डिगरी चाहिए, फिर वो कहते हैं कि चलो ऐसा करते हैं कि 19 डिगरी पर सेटल करते हैं, जो उतना बुरा नहीं है, वह इस दौरान करीना ने ये भी बताये कि जब उनकी बड़ी बहन करिश्मा कपूर उनकी घर पर आती हैं, तो वो एसी का टेमपरेचर 25 पर कर देती हैं, उन्होंने बताया कि हर बार जब लोलो घर पर आती हैं, और हम डिनर करते हैं, तो लोलो टेमपरेचर बदल कर 25 कर देती हैं, तब सैब कहते हैं कि गौड शुक्र है मैंने बेबो से शादी की है क्योंकि वो कम से कम 19 पर मान तो जाती है मुई करिना ने आगे ये भी कहा कि हम बाकी किसी वी चीज पर लडाई नहीं करते जैसे कि पैसा हो गया हमारे बीच बस लडाई इस वज़े से होती है क्योंकि हम एक दूसरे से मिल नहीं पाते हैं और इसकी वज़े सिर्फ ये है कि हम एक दूसरे के साथ वक्त नहीं बता पाते हैं एक्ट्रस ने कहा कि जब वो यानी की सैफ घर पर होते हैं तब मैं शुटिंग पर होती हूं इस तरह से हमारा बिजी शेडियूल रिष्टे पर असर डालता है लेकिन एक कलकार होने के नाते ये होना काफी आम है इसके लिए जरूरी ये है कि आप एक दूसरे से हर वक्त बात करें ताकि रिष्टे में खटास नाय वहीं आपको बता दे कि अमरिता सिंग और सैफ अली खान ने साल 2004 में तलाक ले लिया था इसके बाद उनकी लाइफ में करीना कपूर की एंट्री हुए वहीं पात साल तक एक दूसरे को डेट करने के बाद दोनों ने साल 2012 में शादी चाली वही कपल के दो बेटे हैं जिनका नाम टैमूर और जे है वही करीना सोचन मीडिया पर अक्सर अपने बच्चों की तस्वीरे शेयर करती रहती है चलते चलते एक ज़रूरी जानकारी आपको न्यूज नेशन के यूट्यूब चानल पर एक जॉइंट बटन देख रह न्यूज नेशन